हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोगों का मेरे channel to the point home science में। फ्रेंड्स, आज हम लोग एमए में जो पढ़ने जा रहे हैं, यानी एमए फ़र्स्ट सेमेस्टर का फर्स्ट पेपर जो देखने जा रहे हैं, तो फर्स्ट पेपर हमारा क्या है? फर्स्ट पेपर हमारा है, फर्स्ट पेपर है एडवांस ह्यूमन डेवलपमेंट। ओके, तो ये हमारा फर्स्ट पेपर है और फर्स्ट पेपर में आज हम लोग जो देखने वाले हैं काफ़ी इंटरेस्टिंग है। इंटरेस्टिंग के साथ साथ एंड नहीं रहेगा आप लोगों का, ये थोड़ा से यहाँ पे मिस्टेक हो गया है, ठीक है। ह्यूमन डेवलपमेंट है, एडवांस ह्यूमन डेवलपमेंट। ओके, तो हम लोग जो देखने जा रहे हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग एंड बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो बिल्कुल ही वीडियो को स्किप मत करिएगा। चैनल पर नए होइएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करिएगा। तो आज हमारा सबसे ज़्यादा Important Question और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन कौन सा है, तो वो है गर्भावस्था के, गर्भावस्था के प्रथम पाँच माह के लक्षण और संकेत, जो कि बार-बार आपके एग्जाम में पूछा जाता है। इंटरेस्टिंग भी है, नॉलेजफुल भी है, क्योंकि ये क्या कहते हैं, नॉलेजफुल इसलिए है कि हर, अगर हम लोग Home Science पढ़ रहे हैं तो एक लड़की है और हर किसी को इस दौर से गुजरना ही गुजरना है, तो सबके लिए ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ये जो है एक एहसास भी होगा, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं हम लोग और जानते हैं कि क्या-क्या लक्षण होते हैं। इसको हम लोग प्रारंभिक लक्षण भी बोल सकते हैं कि गर्भावस्था के प्रारंभिक लक्षण बताइए, तब भी आपको यही क्वेश्चन करना है। प्रारंभ प्रथम के पाँच माह के लक्षण बताइए, तब भी आपको इन्हीं पॉइंटों को ऐड, ऐड करना है। ओके, तो जो भी हम, जो है, जो भी लक्षण हमारे अंदर दिखाई देता है, गर्भाधारण हमारे नहीं, मतलब एक गर्भवती स्त्री के अंदर जो दिखाई देता है, सॉरी हमारे नहीं, ठीक है। तो जो गर्भ, गर्भाधारण होने के बाद जो प्रथम, सबसे पहले जो लक्षण दिखाई देता है, यहाँ पे अगर आप लोग पहला ये डालेंगे तो बहुत अच्छा होगा। मैं तो हेडिंग में थोड़ा सा मिस्टेक हो गया। मासिक धर्म का बंद होना, ये सबसे पहला लक्षण होता है। जब एक स्त्री गर्भ धारण करती है तो सबसे पहले क्या होता है, मासिक धर्म का बंद होना, यानी मासिक धर्म बंद हो जाता है, सबसे पहले यही लक्षण दिखाई देता है। तो प्रमुख लक्षण क्या होता है कि मासिक धर्म बंद होना। और इस समय देखिए हर प्रत्येक स्त्री जो होती है उसका मासिक धर्म 28 दिन के बाद आता ही आता है, लेकिन 28 दिन के बाद अगर ये लक्षण नहीं प्रकट होते हैं तो मान लिया जाता है कि स्त्री ने क्या कर लिया है, स्त्री ने गर्भ धारण कर लिया है, ठीक है। या गर्भधारण या गर्भधान उसका रुक गया है या गर्भधान की प्रक्रिया संपन्न हो गई है, ऐसा हम लोग बोल सकते हैं, ठीक है, ऐसा हम लोग बोल सकते हैं। ये सबसे पहला लक्षण होता है। लेकिन इसको इसलिए सबसे ज़्यादा आ, क्या कहते हैं, विश्वसनीय नहीं माना गया है, क्योंकि देखिए बहुत सारे किसी को शारीरिक शारीरिक कमजोरी होती है तब भी लेट होता जाता है, दस पंद्रह दिन लेट में ही आते हैं पीरियड, और कभी-कभी मानसिक तनाव होता है, खून की कमी हो जाती है, कोई बीमारी होती है, ऐसी स्थिति में क्या होता है मासिक धर्म जो होते हैं वो लेट होते हैं। नहीं तो अगर आप देखा जाए जैसे पंद्रह दिन अगर अधिक हो अधिक हो जा रहा है तो उस समय क्या करना चाहिए, एक चिकित्सक से ज़रूर मिलना चाहिए और उनसे परामर्श लेनी चाहिए। ओके, उसके बाद सेकंड हम लोग जो पढ़ने वाले हैं वो है जी मचलाना। क्या होगा जी मचलाना, तो ये भी सबसे बड़ा क्या है एक शिष्ट जो है जो लक्षण होते हैं, ये भी एक बड़ा लक्षण होता है प्रातःकाल जी मचलाना या जी मचलाना या वमन। ठीक है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, तो इसको हम लोग मॉर्निंग, ठीक है, मॉर्निंग सिकनेस भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, तो मॉर्निंग सिकनेस भी बोलते हैं। ठीक है, इसको मॉर्निंग सिकनेस भी कहा जाता है। और इसमें प्रातःकाल जो स्त्रियां होती हैं जब सोकर उठती हैं तो उसके बाद उनको उल्टी का अनुभव होता है और उन्हें उल्टी होती है। कुछ स्त्रियों को बाद में भी होती है, कुछ लोगों को विशेष किसी पदार्थ से एलर्जी हो जाती है, तो ये सारी चीज़ दिखाई देते हैं। जब मासिक धर्म बंद होता है उसके दस पंद्रह दिन बाद ये शुरू हो जाता है और महीने यानी दो से तीन महीने ये लक्षण दिखाई देते हैं। ये एक प्रार क्या है, यह एक प्राकृतिक परिवर्तन है, इससे भयभीत नहीं होना चाहिए। और भय तनाव से क्या होता है, इसमें और ज़्यादा क्या होता है, प्रॉब्लम बढ़ती है, इसलिए इसको एक नॉर्मल वे में लेके चलना चाहिए। जी मचलाना, एक अगर गर्भवती स्त्री है उसको जी मचला रहा है, मॉर्निंग सिकनेस हो रहे हैं, तो उसको भयभीत नहीं होना चाहिए, चिंता नहीं करना चाहिए। हाँ, लेकिन अपने चिकित्सक से परामर्श ज़रूर लेना चाहिए, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा होगा तो इससे कमजोरी भी आती है। ओके, उसके बाद सेकंड नंबर पे हम लोग जो देखने वाले हैं, सेकंड नंबर पे जो देखेंगे वो होगा स्तनों के आकार में परिवर्तन। जी हाँ, तो इसके बाद तीसरा लक्षण जो दिखाई देता है वो होता है स्तनों के आकार में परिवर्तन। अब स्तनों के आकार में परिवर्तन, तो देखिए स्तनों के आकार में शरीर जो है आप लोगों का सबको पता है कि एक ईश्वर की बनाई हुई जीव होता है, जो कि जैसे जैसे आवश्यकताएं होती जाती हैं वैसे वैसे उसके साधन का विकास भी करते जाते हैं। तो जब गर्भ धारण होता है या गर्भकालीन विकास होता है तो माँ के आ, क्या होता है, माँ के स्तनों में उसके जन्म जन्म के बाद पोषण के लिए दूध का निर्माण होना भी प्रारंभ हो जाता है, यानी कि दूध निर्माण का भी प्रारंभ हो जाता है, जिसके कारण क्या होता है, स्तनों के आकार में परिवर्तन आ जाता है। जो स्तन के निप्पल होते हैं, क्या होते हैं, जो स्तन के निप्पल होते हैं वो और उसके चारों ओर का हिस्सा जो होता है वो और अधिक काला हो जाता है। स्तन जो होते हैं उसमें थोड़ा कड़ापन आ जाता है, थोड़ा दर्द का महसूस होता है। तो ये सारी प्रॉब्लम गर्भाधारण के समय शुरू हो जाता है, तो ये भी एक लक्षण होता है। ओके, तो ये भी एक लक्षण होता है प्रारंभिक के। उसके बाद फिर मासिक धर्म का बंद होना, ये हो गया हमारा सुबह सुबह जी मचलाना, स्तनों के आकार में परिवर्तन, मासिक धर्म का बंद होना, बार बार मूत्र का आना, ये भी एक बहुत ही बड़ी लक्षण है किसका, तो गर्भधारण का ये भी एक बहुत अच्छा लक्षण होता है। इसमें क्या होता है, जो एक स्त्री होती है उसको बार बार मूत्र त्याग का अनुभव होता है या शिकायत उसे हो जाती है। ये कब तक होती है, तो ये प्रथम के तीन माह तक रहता है ये प्रॉब्लम, क्योंकि उस समय क्या होता है, जो गर्भाशय होता है उसका आकार बढ़ता है और आकार बढ़ने के कारण ये नीचे मूत्राशय पर जोड़ बढ़ता है, जिसके कारण स्त्री या गृहिणी जो गर्भवती जो होती है उसको यह शिकायत होती है, मतलब ये शिकायत होने लगती है, उसको बार बार मूत्र त्याग करने के लिए जाने का अनुभव होता है। ये प्रथम तीन माह तक रहता है, उसके बाद समाप्त हो जाता है। फिर लास्ट के नौवें महीने में फिर ये समस्या क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। ओके, तो ये भी एक जो ये भी एक लक्षण होते हैं किसके, तो ये लक्षण होते हैं गर्भावस्था के। उसके बाद पेट का बढ़ना, तो सेवर सी बात है, गर्भ धारण हुआ है, जैसे जैसे भ्रूण का विकास होता जाता है पेट के आकार में भी वृद्धि होती चली जाती है। ठीक है, क्या होता है, तो धीरे धीरे जैसे पेट के आकार में भी परिवर्तन होने लगता है। दूसरे माह के अंत तक क्या पता नहीं लगता है, दूसरे माह तक तो बिल्कुल नहीं पता चलता है। उसके बाद जैसे जैसे शिशु के विकास के क्रम में वृद्धि होती है वैसे वैसे पेट के आकार में भी वृद्धि हो जाती है। ओके, तो पेट का आकार बढ़ना ये भी एक प्रारंभिक लक्षण होता है। भ्रूण की सक्रियता यानी कि भ्रूण में एक्टिविटी कैसी है, भ्रूण का विकास कैसा हो रहा है, ये भी एक क्या होता है, एक प्रारंभिक लक्षण के रूप में माना जाता है। ओके, देन उसके बाद हम लोगों को क्या पढ़ना है, तो हम लोगों को पढ़ना है कि संकेत, यानी कि कुछ ऐसे संकेत होते हैं, कुछ ऐसे संकेत दिखाई देते हैं जो गर्भाधारण या गर्भवती स्त्री, स्त्री गर्भवती हो गई है इसका पता चलता है। ठीक है, तो इसका पता कैसे चल सकता है, तो जो गर्भावस्था के जो विभिन्न संकेत होते हैं ये एक अनुभवी डॉक्टर के परीक्षण द्वारा ही देखा जा सकता है। जैसे गर्भाशय के परिवर्तन के कारण उत्पन्न होने वाले संकेत, तो देखिए जो गर्भाशय, अभी हमने क्या पढ़ा कि गर्भाशय का आकार बढ़ने लगता है जैसे जैसे शिशु का विकास होता जाता है, गर्भाशय का आकार कैसा होने लगता है, बढ़ने लगता है, बढ़ने लगता है। साथ ही ये कैसा हो जाता है, गर्भाशय थोड़ा नर्म हो जाता है, मुलायम हो जाता है, इसमें रक्त की प्रवाह भी बढ़ जाती है। और जो ग्रीवा होता है, ग्रीवा और साथ ही आपका योनि मार्ग जो होता है, क्या होता है, योनि मार्ग होता है। योनि मार्ग में भी इसका रंग जो होता है वो कैसे पड़ने लगता है, नीला हो जाता है। किस रंग में हो जाता है, तो नीला हो जाता है और ये अंग अधिक नर्म भी पड़ जाते हैं। ठीक है, गर्भधारण का अगला भाग 16 से 22 सप्ताह के मध्य नाभि तक बढ़ जाता है। तो बाई कैसा हो जाता है, तो बाईस, सोलह से बाईस सप्ताह तक जो गर्भ होता है वो नाभि तक बढ़कर आ जाता है। ओके, और ये धीरे धीरे बढ़ते ही जाता है, तो भी ये एक लक्षण है। अगर गर्भाशय नहीं बढ़ रहा है, पेट नहीं बढ़ रहा है, तो ऐसा माना जाएगा कि बच्चा कुपोषित है या उसमें जीव नहीं है, तो तुरंत डॉक्टर को दिखाना पड़ेगा। ओके, उसके बाद है स्तनों के परिवर्तन तथा त्वचा के परिवर्तन से उत्पन्न संकेत। तो अभी बात हो गई कि जो स्तन होते हैं उसकी आकार में वृद्धि हो जाती है, उसमें कड़ा कड़ापन आ जाता है। जो निप्पल होते हैं उसके पास का जो काला भाग होता है वो और डार्क होकर और बढ़ जाता है। साथ ही जो स्तन होते हैं उसमें कुछ जो है जो सिराएँ होती हैं, दुग्ध सिराएँ होती हैं, वो दिखाई देने लगते हैं और उनके निशान आपको दिखाई दे जाते हैं। ओके, उसके बाद तीसरा जो होगा लक्षण या संकेत होता है एक्सरे द्वारा भ्रूण की उपस्थिति की जानकारी। तो देखिए एक्सरे तो इस समय सबसे ज़्यादा चल रहा है कि इसका एक्सरे द्वारा जो भी भ्रूण की स्थिति होती है उसको मालूम किया जाता है एक्सरे से। और सबसे बड़ी बात, एक्सरे से बहुत बड़ा नुकसान होता है, जो उसके विकिरण निकलते हैं वो भ्रूण को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाते हैं, उसमें विकृतियां उत्पन्न कर देते हैं, उनके विकास में बाधाएं उत्पन्न होती हैं। तो एक्सरे जहाँ तक हो सके कम से कम कराना चाहिए ताकि जो शिशु है उसको कोई प्रॉब्लम ना हो। अगर आपको कोई दिक्कत महसूस हो रही है, बच्चे का धड़कन नहीं पता चल रहा है, उसका हिलना डुलना नहीं पता चल रहा है, या बच्चा जुड़वा है या कोई और प्रॉब्लम, तो तभी आपको एक्सरे कराना चाहिए, नहीं तो एक्सरे नहीं कराना चाहिए। उसके बाद सबसे लास्ट जो पॉइंट हम लोग देखेंगे वो क्या होगा, वो होगा भ्रूण की स्थिति से उत्पन्न होने वाले संकेत। अब देखिए इसमें संकेत देखिए 16 सप्ताह तक तो भ्रूण में कोई परिवर्तन नहीं होता है, मतलब कोई वैसे आप पता नहीं कर सकते हैं, लेकिन 16 सप्ताह के बाद जो एक तरल पदार्थ पेट में होती है उसकी हलचल को महसूस महसूस कर सकते हैं, यानी जो भ्रूण होता है उसमें उछलने लगता है, जिसको हम लोग महसूस कर सकते हैं। और इस उछलने को क्या कहा जाता है, तो इसको कहा जाता है, इसको गोल तड़कना कहा जाता है। क्या? गोल तड़कना कहा जाता है। ओके, तो इसको क्या, कब, इसको 24वें माह में हम लोग इसको महसूस कर सकते हैं। और जो है बच्चे की धड़कन चलने लगती है। और आप लोगों को पता है कि एक भ्रूण की जो धड़कन होती है वो कितनी होती है, तो जो गर्भवती स्त्री होती है उससे बहुत ज़्यादा होती है, वो कितनी होती है, तो 120 से 160 प्रति मिनट जो है चलता है, तो बहुत तेज़ी से चलता है, तो उसके धड़कन को भी मालूम किया जा सकता है। ये भी एक गर्भावस्था के संकेत होते हैं। तो आई होप आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। इंटरेस्टिंग के साथ साथ बहुत ही नॉलेजफुल भी था, तो आप लोग इसको पढ़ लीजिएगा। हमने सिर्फ और सिर्फ आपको क्या बताया है कि गर्भावस्था के प्रारंभिक लक्षण जो होते हैं वो क्या होते हैं। जी मचलाना, स्तन के आकार में परिवर्तन, मासिक धर्म का बंद होना, बार बार मूत्र त्यागना, पेट का बढ़ना, भूख की सक्रियता। ठीक, तो ये लक्षण होते हैं। कुछ ऐसे संकेत भी होते हैं जो आपको दिखाई देते हैं। ओके, तो आई होप आप लोग को ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। फिर से कहूँगी, अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।